राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ क्या है?
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक देशव्यापी सामाजिक सांस्कृतिक संगठन है। देश भर में करीब सभी जिलाओं में चालीस हजार से अधिक शाखाओं के माध्यम से संघ का कार्य चलता है। हर समाज में देशभक्त, अनुशासित, चरित्रवान और निस्वार्थ भाव से काम करने वाले लोगों की आवश्यकता रहती है। संघ ऐसे लोगों को तैयार करने का, उनको संगठित करने का काम करता है। संघ समाज में एक संगठन न बनकर संपूर्ण समाज को ही संगठित करने का कार्य करता है।
संघ का उद्देश्य क्या है?
संघ का उद्देश्य इस अपने Bharat देश को दुनिया में एक सर्वश्रेष्ठ देश बनाना है। ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में हमारा देश सर्वश्रेष्ठ हो, आर्थिक दृष्टि से वह स्वावलंबी और संपन्न हो। Bharat में कभी किसी पर आक्रमण नहीं किया है, लेकिन अगर Bharat पर युद्ध लादा जाए तो युद्ध में Bharat हमेशा अजेय हो। इसके साथ साथ Bharat केवल एक देश नहीं है, Bharat का एक प्राचीन जीवन का एक विचार है, जीवन का चिंतन है, एक जीवन की दृष्टि है, व्यू ऑफ लाइफ है। यह व्यू ऑफ लाइफ Bharat की यह एकात्म यानी इंटीग्रल है और सर्वांगीण यानी होलिस्टिक है। यह जीवन दृष्टि Bharat की पहचान है। यह जीवन दृष्टि Bharat के राष्ट्र जीवन के हर क्षेत्र में प्रकट हो, ऐसी समाज रचना हम चाहते हैं। स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि spirituality is the soul of India. यह जो Bharat की आध्यात्मिकता है, यह यहाँ की सामाजिक व्यवस्थाओं में प्रकट हो, ऐसी समाज रचना, ऐसा एक सर्वांगीण उन्नत समाज हम निर्माण करना चाहते हैं।
यह लक्ष्य संघ कैसे प्राप्त करेगा?
किसी देश की श्रेष्ठता उसका समाज कैसा है उस पर निर्भर रहती है। समाज अगर आपस में बटा है, स्वार्थी है, भ्रष्ट है, काम करने वाला नहीं है, तो देश कभी आगे नहीं बढ़ेगा। तो समाज में निस्वार्थ भाव से काम करने वाले, चरित्रवान, परस्पर स्नेह करने वाले, उद्यमी, ऐसा समाज रहेगा तो देश आगे बढ़ेगा। ऐसे समाज को निर्माण करने का काम संघ ने अपने हाथ में लिया है। व्यक्ति समाज के बारे में संवेदनशील हो और राष्ट्र के बारे में जागरूक और सक्रिय हो, ऐसे लोग तैयार करना हम चाहते हैं।
शाखा क्या है? शाखा में क्या होता है?
जिन राष्ट्रीय सामाजिक गुणों का हम निर्माण करना चाहते हैं, वो निर्माण करने की प्रयोग भूमि, लेबोरेटरी यानी शाखा है। यहाँ पर लोग एकत्र आते हैं रोज, डेली, और कुछ कार्यक्रम होते हैं। कुछ सामूहिक गुणों की उपासना करना, to inculcate some collective qualities, और कुछ गुणों की सामूहिक उपासना करना, to inculcate some qualities collectively, इसका कार्यक्रम यानी प्रोग्राम यानी शाखा है। एक कुछ शारीरिक कार्यक्रम खेल होते हैं और देशभक्ति का भाव जगाने वाले कुछ गीत, चर्चा आदि कार्यक्रम ये शाखा में होते हैं। तो ये डेली गैदरिंग सेंटर्स यानी शाखा है।